और शिखरदवन के लिए सेम, शिखरदवन टेस्ट टीम के अब हिस्सा नहीं है, उनके पास दो मैने थे, वो वापस आते हैं, वो दिल्ली के लिए खेलते हैं, रंजी टोफी आपके उपर कोई प्रेशर नहीं है, आपके उपर कोई एक्स्पेक्टेशन नहीं है, जब आपक आपको फर्सकास क्रिकेट खेलनी है आपको बेस्ट फॉर्म में होना बहुत जरूरी है आप सिरफ यह नहीं कर सकते कि मैं इंटरनाशनल क्रिकेट में जाओं और सिरफ मैच इंडिया के लिए खेलू चलिए अभी तो फ्री हिट है यहां और इस तरह से फ्री हिट का फाइदा उठाते है रोईट शर्मा अब यह फील्डिंग भी देखिएगा जरा भाई साहब कि मज़ा आएगा अनंद आएगा आपको शॉन मार्श की यह फिल्लिंग का एफट देखे अपने आपको रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा ओवर स्टेप करने से और मुझे लगता है कि रोई शर्मा इसका पूरा बर्फूर फैदा उठाएंगे यहां से उनको कॉन्फिद कि में दो ऐसे बल्लेबास हैं जो फुक शॉट बड़ी अच्छी तर्से के लिए एक है विराट पोली और दूसरे है रोहित शर्मा बैतरीन शॉट है जबर्दस्ट कमाल का हवाई फायर और जो करना चाहते थे इनबास की लाइन और लेंफ इनबास को मजबूर किया कुछ अलग करने के लिए ये पाच डॉट गेंदे और अच्छटे गेंद पे आये चेहरण तेरपन पे तीन कि कफेद गेंद रुपती नहीं है सतय पर पढ़ने के बाद टेस्ट मैच मिसीज राउट हुए थे राहिव किया उतनी ऊपर नहीं थी गेंद जिसके लिए रोह शर्मा जाते जाने जाते हैं लांग लिवर थोड़ी छोटी होती है तो पुल कराते हैं उसी प्रकार कमाल की टाइमिंग है और अगर आप आउट फिल्ड देखें थोड़ा सा दूर फिल्डर से और कोई मौका नहीं डी फिल्डर को इसको कट करने के लिए थूद लाइन खेलने की कोशिश करी इस्टेंशन ओफ दियाम्स अगर इस मैच के पास पहुचना है भारत को और पर जीतता है अगर बिल्कुल आशीश मुझे लगता है यह पारी बहुत ही जाते इंपॉटन थी भारत के पॉट्ट अप्विस से और यह पार्टनर्शिप वाप तीन विकेट चार एनग पांचार अंपे खोड़े थे हैं तो जिस तरीके की यह पार्टनर्शिप हुई है यही पार्ट आता है यह शौट जो है यह टी ट्वइंटी की देर है अधर भी गेंटी उनकी जब पहला अरन बनाया था बोल्ट पे आज छक्का लगाया था फ्लिक करके उफर यह देखिए पचास के बाद इनका जो हम जो गेर की बात करते हैं पहला दूसरा तीसरा चोथा पाच्छोव चलिए आगास तो होग शुपा है इस ओवर से बारा रन आये ओवर से और जब खाता खुई जाता एक बार फिर बागी सब के खाते बंद हो जाते हैं गेंट बाजो के खाते बंद कर देते हैं यह थिकाने पहुचाते ही देखिए कदमों का स्तेमाल और इनका जो हाई बैक लिट है बॉल की पिछे पर हार पहले ही गेंद ओवर का दबाब डालना चाहते थे रोहिट शर्माजार विचिद्सन पर यह पुल शाट जबरबस्त शाट खेलते हैं यह चौका होगा तुमाल का शौक बहुत कब ऐसे बल्लेबाज और अब तो ही चाहते हैं यह चोटी गेंद आदी पिछकों गेंद और यह दूसरा चाहते हैं कि अच्छी ओवर साथ हो रहे हैं तल्ले के बेई खुल नीचे लग देए पर अच्छा शॉट बहुत अच्छा शॉट थोड़ा जोके में उठाई और बहुत अच्छा शॉट निचल के इस ओर में 13 रन और रोहित शर्मा सेंचुरी सिर्ट सिर्ट तोरण तूर पिल्कुल सही सोच तो होने चीह हो आपे तोरण तूरे शतक तूरा रोहिट शर्मा का 22 वा शतक एक दिवस्य क्रिकेट में रोहिट शर्माइक और शांदार पारी साथ वाशतक ऑस्टेलिया के खिलाफ और यह तो बहुत यह अच्छा शतक था शुरुआत धीमी की थी क्योंकि तीन विप्टे फटाफट निकल पड़ी थी तीन बादे एक यह प्रियास था बड़ा स्टोक लगाने का पर ऐसा हो नहीं सका खुशकिस्मत रहे गेन बीच में गिरी स्टोइनियास थे डीप मिड़ विकेट पर रविंदर वोड़ीया फोट फुल्टोस गेन ठके या तुए नजर आते हैं साथ इसमें तो कोई संदे नहीं फुल्टोस गेन को मिस्किया खुशकिस्मत रहे चार अधर के शुरू शुरू में अधर या श्रोक यॉरकर डालने का था परियास इस बार छोड़ा नहीं रोज चर्माने कमाल का यह स्टोग कि यहां बेजादा कुछ करना नहीं पड़ता बिल्कुल आप ने उनके चुने चुनाए इलाके में गिन डाल दी है और यह है उनका प्रतोप यह इनके ठाट जब यह बल्लेबाजी करते हैं अगर एक बार यह सेट हो जाएं तो नहीं क्या एक और बढ़िया स्ट्रोग गैप में 213 पर पांच जैसा रोई शर्मा भी तक कर रहे हैं फुल्टॉस गेंद एक बार फिर लिड़ॉफ उपर था चार रन मिलेंगे और वो टपाने में वो काम्याब रहें नहीं तो बल्ले के काफी निचले भाग में आके गेंद लगी थी थी थराव रनीती में कहूंगा स्ट्रोइनस और फिंच द्वारा जितनी गति यह गेंद हवा में डीप मेडविकिट इसके नीचे आएगा जी हाँ पकड़ लिया कै आकस्वेल ने रोहिच शर्मा हुए आउट स्ट्रोइनस अनुभव का फायदा और रोहिच शर्मा जो थे वो इस तरह से आउट हुए धीमिकति की गेंद उंगलिया किस तरह से फेरी थी सीम के उपर गेंद उपर चड़ती चली गई और जब उन्होंने वो शॉट खेला त तो वो उची ज़ादा चली गई गेंद उतनी ज़ादा दूर वो शॉट को भेज